नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे IMPORTANT DAYS और उनकी थीम। देखिए, जनवरी महीने से जो है डिस्कशन डिस्कशन जो है वो स्टार्ट करेंगे और हर एक इंपॉर्टेंट डे को देखेंगे जो भी exam में पूछा जा सकता है। आपको पता है अभी exam है तो ये बहुत ज़रूरी है कि IMPORTANT DAYS को जो है वो कवर किया जाए जो भी exam में पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहला हम जनवरी महीने से ही जो है वो स्टार्ट करेंगे, जनवरी 2023 से ही। जनवरी 1 को जो है वो DRDO डे जो है वो मनाया गया। ये DRDO डे जो है वो मनाया जाता है जनवरी 1 को। DRDO की स्थापना 1958 में हुई थी, ये भी आपने ध्यान रखना है। उसके बाद जनवरी 4 को जो है वो इंपॉर्टेंट डे मनाया गया। वर्ल्ड ब्रेली डे जो है वो जनवरी 4 को मनाया गया। कौन सा वर्ल्ड ब्रेली डे जो है वो जनवरी 4 को मनाया गया और 2019 से जो है ये मनाया जा रहा है। उसके बाद 9 जनवरी को जो है वो इंपॉर्टेंट डे मनाया गया। 9 जनवरी को जो है वो प्रवासी भारतीय दिवस जो है वो मनाया गया। कौन सा दिवस मनाया गया? प्रवासी भारतीय दिवस जो है ये मनाया गया। आपको पता है प्रवासी भारतीय दिवस क्यों क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जो था वो वापस इंडिया आए थे, तो उसी को जो है वो याद करने के लिए जो है ये मनाया जाता है। उसके बाद 10 जनवरी आता है। 10 जनवरी को जो है वो वर्ल्ड हिंदी डे जो है वो मनाया गया। कौन सा वर्ल्ड हिंदी डे जो है वो 10 जनवरी को मनाया गया, ये भी आपने ध्यान रखना है। और इस वर्ष की जो थीम थी वर्ल्ड हिंदी डे की वो थी traditional knowledge of AI, traditional knowledge of artificial intelligence, ये इसकी थीम थी। उसके बाद आया 12 जनवरी। 12 जनवरी को जो था वो नेशनल यूथ डे जो था वो मनाया गया। कौन सा डे? नेशनल यूथ डे मनाया गया। अच्छा, इंटरनेशनल यूथ डे जो है वो कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल यूथ डे जो है वो अगस्त के महीने में मनाया जाता है और 12 अगस्त को जो है वो इंटरनेशनल यूथ डे जो है वो मनाया गया। उसके बाद आता है 12 अगस्त, 12 जनवरी के बाद 15 जनवरी। 15 जनवरी को इंडियन आर्मी डे जो है वो मनाया जाता है। इंडियन आर्मी डे 15 जनवरी को मनाया जाता है। और उसके बाद 21 जनवरी आया। 21 जनवरी को मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा डे जो है वो मनाया जाता है। 21 जनवरी को मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा डे जो है वो मनाया जाता है, क्योंकि इन स्टेट्स की स्थापना 1972 में जो था वो 21 जनवरी को ही हुई थी। उसके बाद आता है 23 जनवरी। 23 जनवरी को जो है वो पराक्रम दिवस जो है वो मनाया जाता है। ये आपने ध्यान रखना है कि पराक्रम दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? 23 जनवरी को मनाया जाता है और 2022 से जो है ये मनाया जा रहा है। 24 जनवरी आया, बहुत इंपॉर्टेंट डे है इस दिन। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जो है वो मनाया जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जो है वो कब मनाया जाता है? 24 जनवरी के बाद जो है वो 24 जनवरी को एक और इम्पोर्टेंट डे मनाया गया, वो मनाया गया international education day. International education day जो है ये भी मनाया गया इस दिन, ये भी आपने ध्यान रखना है। और 24 जन, जनवरी को जो था इनको ही जो है वो international day of education to Afghan girl भी मनाया गया। ये यूनेस्को के द्वारा पहली बार जो था वो ऑब्जर्व किया गया इस तरह का दिन, ये ध्यान रखें। उसका बाद आया 25 जनवरी। 25 जनवरी को जो है वो voters day, national voters day जो था वो मनाया गया। और न, इस बार की नेशनल वोटर्स डे की थीम थी nothing like voting I vote for sure, ये जो जो था वो इसकी थीम थी। उसके बाद 25 जनवरी आया। 25 जनवरी को ही जो था वो नेशनल टूरिज्म डे भी जो है वो मनाया गया, ये आपने ध्यान रखना है। हिमाचल की स्थापना, हिमाचल स्टेटहुड डे जो मनाया जाता है वो भी 25 जनवरी को ही मनाया जाता है। 25 जनवरी के बाद 26 जनवरी आया, उस दिन तो आपको पता है रिपब्लिक डे जो है वो मनाया जाता है। रिपब्लिक डे के अलावा इंटरनेशनल कस्टम डे भी जो था वो इस दिन मनाया गया। इंटरनेशनल कस्टम डे भी जो था वो इस दिन मनाया गया, ये भी ध्यान रखना है आपने। उसके बाद आया 28 जनवरी। 28 जनवरी को जो था वो डाटा प्राइवेसी प्रिवेसी डे जो है वो मनाया गया। इतना इंपॉर्टेंट है भी नहीं ये डे। उसके बाद उन जो आया उनतीस जनवरी या फिर लास्ट संडे जो जनवरी महीने का होता है ना, उस दिन कौन सा डे मनाया जाता है, उस दिन वर्ल्ड लेप्रेसी डे जो है वो मनाया जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। ये डे जो है वो मनाया गया। और उसके बाद आया तीस जनवरी। तीस जनवरी को शहीद दिवस जो है वो मनाया गया। महात्मा गांधी जी को जो था वो असैसिनेट किया गया था इस दिन, तो इसलिए जो है तीस जनवरी को शहीद दिवस जो है वो मनाया जाता है। अब जनवरी महीने के इंपॉर्टेंट डे हो गए, अब फरवरी महीने के इंपॉर्टेंट डे जो है वो देख लेते हैं। फरवरी 2023 के इंपॉर्टेंट डे। फरवरी 2023 को जो था वो पहली फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड डे जो था वो मनाया गया। कौन सा? इंडियन कोस्ट गार्ड डे जो था वो इस दिन मनाया गया। और उसके बाद सेकेंड फरवरी आया, इस दिन वर्ल्ड वेटलैंड डे जो था वो मनाया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट डे है ये फरवरी का, वर्ल्ड वेटलैंड डे। अब वर्ल्ड वेटलैंड डे की थीम क्या रखी गई थी? थीम रखी गई थी it's time for wetland restoration, ये जो था वो इसकी थीम रखी गई थी। और चार फरवरी को मनाया गया वर्ल्ड कैंसर डे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड कैंसर डे। इसकी थीम क्या रखी गई थी? इसकी थीम रखी गई थी close the care gap, close the care gap जो था वो इसकी थीम रखी गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। और चार के बाद, चार फरवरी के बाद सीधा दस फरवरी को जो था वो मनाया गया। दस फरवरी को जो था वो वर्ल्ड पल्सिस डे जो था वो मनाया गया। वर्ल्ड पल्सिस यानी कि दालें, पल्सिस डे जो था वो मनाया गया। और उसके बाद बारह फरवरी को मनाया गया national productivity day, national productivity day जो था वो मनाया गया इस दिन, ये आपने ध्यान रखना है। और इसके अलावा आपने ध्यान रखना है थर्टीन फरवरी जब आया, थर्टीन फरवरी को जो था वो वर्ल्ड रेडियो डे मनाया गया। वर्ल्ड रेडियो डे बहुत ज़रूरी है ये भी, वर्ल्ड रेडियो डे ये मनाया गया। और इसकी थीम क्या थी? रेडियो एंड पीस, ये जो था वो इसकी थीम थी, रेडियो एंड पीस इसकी थीम थी। थीम भी आपने ध्यान रखनी है। और तेरह फरवरी को ही जो था वो नेशनल वुमेन डे भी जो था वो मनाया गया, राष्ट्रीय महिला दिवस जो होता है। उसके बाद 20 फरवरी को जो था वो एक इंपॉर्टेंट डे मनाया गया, Mizoram Arunachal statehood day. Mizoram को 1986 में जो था वो स्टेट का दर्जा मिला था, तो ये मनाया गया जो है मिज़ोरम और अरुणाचल प्रदेश का डे। ये 23 और 24 नंबर के स्टेट जो था वो बने थे, जब बने थे 20 फरवरी को, ये आपने ध्यान रखना है। और उसके बाद 20 फरवरी को जो था वो world day of social justice भी मनाया गया। World day of social justice जो था वो 20 फरवरी को मनाया गया, ये आपने ध्यान रखना है।
और 21 फरवरी को जो था वो इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे जो था वो मनाया गया। इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे जो था वो 21 फरवरी को मनाया गया, ये आपने ध्यान रखना है। 22 फरवरी को जो था वो वर्ल्ड स्काउट डे जो था वो मनाया गया। 24 फरवरी को सेंट्रल एक्साइज डे जो था वो मनाया गया। सेंट्रल एक्साइज डे जो था वो चौदह चौबीस फरवरी को मनाया गया, ये ध्यान रखें। 24 फरवरी इंपॉर्टेंट डे है सेंट्रल एक्साइज डे, ये आपने ध्यान रखना है। और उसके बाद चौबीस फरवरी के बाद जो था वो सताईस फरवरी को मनाया गया नेशनल प्रोटीन डे। एक तो हमने सताईस फरवरी को नेशनल प्रोटीन डे पढ़ लिया, एक हमने दस फरवरी को जो था वो वर्ल्ड पल्सिस डे पढ़ लिया, ये भी आपने ध्यान रखना है। तो protein day, national protein day जो है वो सताईस फरवरी को मनाया जाता है। और उसके बाद आया अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी को नेशनल साइंस डे जो था वो मनाया गया। ये नेशनल साइंस डे भी आपने ध्यान रखना है कि कब मनाया जाता है, अट्ठाईस फरवरी को जो है ये मनाया गया। और अगला डे, अगला है मार्च महीना। मार्च में देखिए पहली मार्च को जो है वो जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे जो है वो मनाया गया। कौन सा डे मनाया गया? पहली ही मार्च को जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे पहली मार्च को मनाया गया। और उसके बाद मनाया गया पहली ही मार्च को वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे भी जो था वो मनाया गया। तीन मार्च को सबसे इंपॉर्टेंट डे मनाया गया वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। कौन सा day? World wild life day जो था वो मनाया गया इस दिन, ये आपने ध्यान रखना है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। और इसकी थीम थी partnership for wild life conservation, ये इसकी थीम थी। चार मार्च को नेशनल सेफ्टी डे मनाया गया। नेशनल सेफ्टी डे जो था वो चार मार्च को मनाया गया। और उसके बाद मार्च आठ को जो था वो इंटरनेशनल वुमेन डे जो था वो मनाया गया। इंटरनेशनल वुमेन डे कब मनाया गया? मार्च आठ को मनाया गया। और आठ मार्च को ही नो स्मोकिंग डे भी मनाया गया इस बार। वैसे नो स्मोकिंग डे जो है वो सेकंड वेडनेसडे ऑफ मार्च को जो है ये मनाया जाता है। उसके बाद मार्च दस आ गया। मार्च दस को इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स जो था वो मनाया गया। इसको पाई डे भी कहते हैं, पाई डे भी इसको कहा जाता है। आपको पता है पाई का फार्मूला इस तरह से होता है। पाई की वैल्यू क्या होती है? पाई की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन फोर। तो ये मनाया जाता है कौन? चौदह मार्च को मनाया जाता है ये ये वैल्यू से ही ड्राइव होता है, ये ध्यान रखना है आपने। और पाई डे के बाद जो है ये ये तो मना लिया गया चौदह तारीख को। चौदह तारीख के बाद पंद्रह तारीख को वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे मनाया गया। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी थीम थी empowering consumers through clean energy transition, ये आपने ध्यान रखना है। और उसके बाद मनाया गया 20 मार्च को। 20 मार्च को भी एक इंपॉर्टेंट डे मनाया गया, वो था वर्ल्ड स्पैरो डे। इसकी थीम भी पूछी जा, जा, जा सकती है, मैंने TELEGRAM पर भी वैसे डाली थी कभी क्यूज़ के रूप में। तो वर्ल्ड स्पैरो डे की थीम थी I love sparrow, I love sparrow जो था वो इसकी थीम थी, ये आपने ध्यान रखना है। और उसके बाद अगर हम बात करें कि इसके बाद 20 मार्च को ही जो था वो इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस भी मनाया गया। 20 मार्च को ही जो था वो वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे भी जो था वो मनाया गया। और 21 मार्च को तो जो था वो इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट मनाया गया। 21 मार्च को जो था ये इंपॉर्टेंट डे ध्यान रखना है आपने, international day of forest. International day of forest की अगर हम बात करें ना, तो इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट की थीम क्या थी? इसकी थीम इंपॉर्टेंट है, फॉरेस्ट एंड हेल्थ जो था वो इसकी थीम थी। फॉरेस्ट एंड हेल्थ ये इसकी थीम थी, ये आपने ध्यान रखनी है। इंटरनेशनल फॉरेस्ट डे 21 मार्च को मनाया गया। 21 मार्च के बाद 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे मनाया गया। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, world water day. World water day जब इंपॉर्टेंट है तो उसकी थीम भी इंपॉर्टेंट है। इसकी थीम थी accelerating the change to solve water and sanitation crisis, ये इसकी थीम रखी गई थी। 22 मार्च को बिहार फाउंडेशन डे मनाया गया। 1912 में बिहार की स्थापना की गई थी। 23 मार्च को शहीद दिवस जो है वो मनाया गया। 1931 में जो था वो 23 मार्च 1931 को क्या हुआ था, इस दिन भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी। 24 मार्च उसके बाद आया, इस दिन वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे जो है वो मनाया जाता है। वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे 24 मार्च को मनाया जाता है। Yes we can end TB जो था वो इसकी थीम रखी गई थी। Yes we can end TB जो था वो इसकी थीम थी, ये आपने ध्यान रखना है। और उसके बाद सताईस मार्च आया, सताईस मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे मनाया गया। 30 मार्च को राजस्थान डे जो है वो मनाया गया। और 30 मार्च को ही पहली बार जो था वो international day of zero waste भी मनाया गया। तो international day of zero waste पहली बार मनाया गया और 30 मार्च को जो था वो मनाया गया, ये आपने ध्यान रखना है। मार्च महीने के इंपॉर्टेंट डे हो गए। उसके बाद आ गया अप्रैल 2023। तो पहली अप्रैल को जो था वो उत्कल दिवस जो है वो मनाया गया। उड़ीसा डे भी जो है वो इसको कहते हैं, उत्कल दिवस को उड़ीसा डे भी जो है वो कहा जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। ये पहली ही अप्रैल को मनाया गया। और उसके बाद 5 अप्रैल को मनाया गया नेशनल मैरीटाइम डे, ये आपने ध्यान रखना है। नेशनल मैरीटाइम डे जो था वो कब मनाया गया, 5 मार्च को मनाया गया। उसके बाद सात अप्रैल सॉरी पाँच अप्रैल को मनाया गया। अप्रैल महीना चला है ना अभी, तो मार्च की तो हमने डिस्कस कर लिया, अब हम अप्रैल के कर रहे हैं। उसके बाद 7 अप्रैल को मनाया गया वर्ल्ड हेल्थ डे, ये आपने ध्यान रखना है। वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है, ये 7 अप्रैल को मनाया जाता है। और 7 अप्रैल को इसकी थीम क्या रखी गई थी, हेल्थ फॉर ऑल इसकी थीम रखी गई थी, ये आप ध्यान रखें, हेल्थ फॉर ऑल इसकी थीम रखी गई थी। 7 अप्रैल के बाद 10 अप्रैल को जो है वो वर्ल्ड होम्योपैथी डे मनाया गया। वर्ल्ड होम्योपैथी डे 10 अप्रैल को मनाया गया। चलो ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है। परंतु इसकी थीम क्या थी, इसकी थीम थी वन हेल्थ वन फैमिली। इसकी थीम भी इंपॉर्टेंट है, one health one family important है। उसके बाद 13 अप्रैल को मनाया गया सियाचिन डे। सियाचिन ग्लेशियर है, आपको पता है, यहाँ पर ऑपरेशन मेघदूत जो था वो 1984 में चलाया गया था, तो ये 13 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। उसके बाद 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती जो है वो मनाई गई। और उसके बाद 15 अप्रैल को जो है वो वर्ल्ड आर्ट डे मनाया गया। वर्ल्ड आर्ट डे जो है वो मनाया गया, विश्व कला दिवस। इसकी थीम रखी गई थी art is good for health, ये इसकी थीम रखी गई थी। और 16 अप्रैल को सेव एलिफेंट डे जो है वो मनाया गया। 17 अप्रैल को वर्ल्ड होम्योफिला डे मनाया गया। 18 अप्रैल को जो है वो international day of monument and sites मनाया गया।
और 21 अप्रैल को नेशनल सिविल सर्विसेज डे मनाया गया। ये इंपॉर्टेंट है, नेशनल सिविल सर्विसेज डे जो है वो कब मनाया जाता है, तो ये 21 अप्रैल को जो है वो मनाया जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। और 22 अप्रैल को जो है वो international mother mother earth day मनाया गया। मदर अर्थ डे जो है वो इस दिन मनाया गया। सिंपली आप अर्थ डे भी जो है वो कह सकते हैं कि कब मनाया जाता है, तो 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इसकी THEME क्या थी? इसकी THEME थी इन्वेस्ट इन our planet, ये इसकी THEME रखी गई थी। उसके बाद 23 अप्रैल को जो है वो world book and copyright day जो है वो मनाया गया। 23 अप्रैल को मनाया गया। इसकी क्या THEME रखी गई थी? इसकी THEME रखी गई थी इंडिजीनियस लैंग्वेज, ये आपने ध्यान रखना है, इंडिजीनियस लैंग्वेज जो था वो इसकी THEME रखी गई थी। ठीक है, ये भी हो गया। 24 अप्रैल की बात करें तो 24 अप्रैल को नेशनल पंचायती राज दिवस जो है वो मनाया जाता है। 25 अप्रैल को वर्ल्ड मलेरिया डे मनाया गया। 26 अप्रैल को वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल डे मनाया गया। 28 अप्रैल को world day for safety and health work मनाया गया और 29 अप्रैल को वर्ल्ड वेटरनिटी डे जो था वो मनाया गया। तो ये इंपॉर्टेंट डे जो था वो मनाए गए अप्रैल में। अब चलिए जी मई महीने के इंपॉर्टेंट डे जो है वो देखते हैं। मई महीने के इंपॉर्टेंट डे में पहली ही मई को जो है वो एक इंपॉर्टेंट डे मनाया जाता है। इसको जो है वो इंटरनेशनल लेबर डे जो है वो कहते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट डे है पहली मई का इंटरनेशनल लेबर डे जो है ये मनाया गया। और उसके बाद सेकंड मई को मनाया गया वर्ल्ड ट्यूना डे। ट्यूना एक मछली है, वर्ल्ड ट्यूना डे जो है वो इस दिन मनाया जाता है। वैसे ये वैसे इस बार सेकंड मई को वर्ल्ड अस्थमा डे भी मनाया गया। वैसे world asthma day first Tuesday of May को जो है वो मनाया जाता है, तो इस बार first Tuesday of May second May को आया था तो इस बार मनाया गया। मई तीन की बात करें तो इस इस बार जो था वो मई तीन को जो था वो इंटरनेशनल लेपर्ड डे भी मनाया गया। ये आपने ध्यान रखना है, इंटरनेशनल लेपर्ड डे कब मनाया जाता है? तीन मई को मनाया गया। पहली बार ही 2023 में ये ऑब्जर्व किया गया और मई तीन को ही जो था वो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे भी मनाया गया। ये भी आपने ध्यान रखना है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है। और उसके बाद वर्ल्ड मई सात आ गया। मई सात को जो है वो वर्ल्ड एथलेटिक्स डे भी मनाया जाता है। सात मई को एथलेटिक्स डे भी जो है वो मनाया जाता है, ये भी आपने ध्यान रखना है। आठ मई की बात करें तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे जो है वो इस दिन मनाया जाता है। वर्ल्ड रेड क्रॉस डे जो है वो आठ मई को मनाया जाता है एवरी ईयर। और ग्यारह मई की बात करें तो ग्यारह मई को जो है वो नेशनल टेक्नोलॉजी डे जो है वो मनाया गया। कौन सा नेशनल टेक्नोलॉजी डे जो है वो मनाया गया इस दिन, ये आपने ध्यान रखना है। नेशनल टेक्नोलॉजी डे इंपॉर्टेंट है। बारह मई को जो है वो इंटरनेशनल नर्स डे जो है वो मनाया गया। नर्सिस डे जो होता है ना बारह मई को मनाया गया, इंटरनेशनल नर्स डे, ये आपने ध्यान रखना है। और इस बार इंटरनेशनल नर्सिस डे की THEME थी अवर नर्सिस अवर फ्यूचर, ये आपने ध्यान ध्यान रखनी है। अवर नर्सिस अवर फ्यूचर जो था वो इसकी THEME थी इस बार, ये ज़रूर ध्यान रखें। और 12 मई के बाद जो है वो 13 मई को वर्ल्ड माइग्रेटरी डे जो है वो मनाया गया। World migratory day important day है। और वैसे ये जो है वो सेकंड सैटरडे ऑफ मई को जो है वो मनाया जाता है और सेकंड सैटरडे ऑफ अक्टूबर में भी जो है ये वर्ल्ड माइग्रेटरी डे जो है वो मनाया जाता है। और 15 मई की अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज़ जो है वो 15 मई को मनाया गया। Demographic demographic trends and families जो था वो इस वर्ष की थीम थी। तो उसके बाद 16 मई की बात करें तो 16 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट जो था वो मनाया गया। 17 मई को world telecommunication and information society day मनाया गया। 18 मई को जो है वो इम्पोर्टेंट डे जो मनाया गया वो मनाया गया कौन सा, international museum day. Museum day पूछा जाए कि कब मनाया जाता है तो ये 18 मई को मनाया जाता है। और इसकी थीम भी क्या कुछ रखी गई थी तो इसकी थीम थीम रखी गई थी museum the sustainability and wellbeing, ये इसकी थीम रखी गई थी। 18 मई के बाद 20 मई को वर्ल्ड बी डे मनाया गया। बी यानी कि मक्खी जो होती है ना, तो वही डे जो था वो 20 मई को मनाया गया। और अगर हम बात 20 मई के बाद देखेंगे 21 मई को, तो 21 मई को जो था वो वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे मनाया गया। एंटी टेररिज्म डे भी जो है वो इस दिन मनाया जाता है। और उसके बाद 20 के बाद 22 मई को जो था वो international day of biological diversity मनाया गया। 23 मई को वर्ल्ड टर्टल यानी कि कछुआ डे जो है वो मनाया गया। 24 मई को जो था वो कॉमनवेल्थ डे मनाया गया इंडिया में। 25 मई को जो था वो वर्ल्ड थायराइड अवेयरनेस डे मनाया गया। और 30 मई को जो था वो गोवा स्टेटहुड डे मनाया गया। 31 मई को जो है वो इम्पोर्टेंट डे जो मई का आया, world no tobacco day. No tobacco day जो है वो कब मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है 31 मई को, ये आपने ध्यान रखना है। और इस बार इसकी थीम क्या थी, इसकी थीम थी ग्रो फूड नो टबैको, ये इसकी थीम थी, ग्रो फूड नो टबैको जो था वो इसकी थीम थी। तो ये हो गए इम्पोर्टेंट डे मई महीने के भी। तो हमने लास्ट के पाँच मंथ जो था वो यहाँ से रिवाइज़ कर लिए। मुझे लगता है कि पाँच मंथ बहुत हैं एक वीडियो में रिवाइज़ करने के लिए। तो यहाँ से हमने हर एक फैक्ट को कवर करने की कोशिश की। TELEGRAM पर ज़रूर ज्वाइन कर लेना अगर अभी तक नहीं किया है। अपने TELEGRAM से किस तरह से सर्च करेंगे आप, at the rate all exam thirty one search करेंगे, TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपसे पूछता हूँ, वो आपको कमेंट करके आंसर बताने हैं, है ना। मई तक हमने इंपॉर्टेंट डे पढ़ लिए, चलो ठीक है, वह मई तक हमने इंपॉर्टेंट डे पढ़ लिए। अभी हम आगे के मंथ की आप आपने कितना पढ़ रखा है ना वो मैं आपसे पूछता हूँ, तो वहाँ से पता चल जाएगा। सबसे पहले तो देखिए आपको ये बताना है, जो इम्पोर्टेंट डे बताना है आपको कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे जो है वो कब मनाया जाता है। कौन सा डे बताना है आपको, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे जो है वो बताना है कि कब ये मनाया जाता है। ठीक है, ये आप जल्दी से कमेंट करके बताएं वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, और इस वर्ष इसकी थीम क्या रखी गई थी वो भी जल्दी से कमेंट करके बता दें। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे की ये तो आपको पता होनी चाहिए क्योंकि हमने एक वीडियो में ये भी इंपॉर्टेंट डेज जो हैं वो डिस्कस कर रखे हैं।
और इसके अलावा इसके अलावा मुझे ये भी कमेंट करके बताएं कि इंटरनेशनल टाइगर डे जो है वो कब मनाया जाता है। इंटरनेशनल टाइगर डे जो है वो कब मनाया जाता है, ये आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। दोनों ही आसान क्वेश्चन हैं, हमने रिवाइज़ कर रखे हैं, पढ़ रखे हैं पहले, तो कमेंट करके बता दीजिए। TELEGRAM का आपको पता है कैसे ज्वाइन करना है। आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.